हेलो एवरीवन, मैं अरविंद genuine classes में आपका स्वागत करता हूं। राजस्थान मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना 2022 सेशन की अगर हम बात करें तो इसके जो फॉर्म है वो कब से स्टार्ट हो रहे हैं, कब तक फॉर्म भरे जाएंगे, कौन-कौन से विद्यार्थी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, इसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट सही है फॉर्म भरने के लिए और कौन-कौन सी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए ये जो है कोचिंग योजना लाभदायक है, इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। इसके रिगार्डिंग आपके काफ़ी सारे डाउट आए, काफ़ी सारे कॉमेंट आए जिनको मैंने लिया है और इस वीडियो के अंदर बारी बारी से उनका रिप्लाई करूंगा। तो पैसेंस बनाकर वीडियो के अंत तक देखते रहें। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, वैसे तो हमने इसके ऊपर काफी सारी वीडियो बनाई हुई है कि अनुप्रति कोचिंग योजना में कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, कब से नए सेशन के यहाँ पर फॉर्म जो है स्टार्ट हो रहे हैं, लेकिन अभी फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। एक जुलाई से आपके जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं, इकतीस जुलाई तक फॉर्म भरे जाएंगे। तो जो भी विद्यार्थी, जो भी छात्र छात्राएं इस योजना के लिए लाभ लेना चाहते हैं वो इसमें फॉर्म जरूर लगाएं। अगर आपने बारहवीं पास कर रखा है और आप जो है आगे जाके कोई भी एंट्रेंस की तैयारी करना चाहते हैं, सिर्फ नीट की तैयारी करना चाहते हैं, आईआईटी जेईई की तैयारी करना चाहते हैं, इसके अलावा क्लेट की तैयारी करना चाहते हैं, तो साथ में अगर आप कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या आरपीएससी की कोई भी एग्जाम है, आरएस है, टीचर इनकी तैयारी कर रहे हैं, या इसके अलावा अधीनस्थ बोर्ड की जो सेवाएं हैं जैसे पटवार हो गया, इसके अलावा राजस्थान पुलिस, अगर इनकी आप तैयारी कर रहे हैं, एसआई की तैयारी कर रहे हैं, तो आप जो है कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं। और राजस्थान सरकार की एक अनुप्रति कोचिंग योजना जिसके तहत आपको जो जितने भी संस्थान है, जो सर्वश्रेष्ठ संस्थान है राजस्थान प्रदेश के अंदर, उनके अंदर कुछ सीट होती है जिनमें आप अप्लाई कर सकते हैं और वहां से कोचिंग कर सकते हैं। अब इसके रिगार्डिंग जो भी आपके डाउट है उनका मैं रिप्लाई कर देता हूं। तो जो पहला क्वेश्चन है जो यहां पर आया है, काफी सारे विद्यार्थियों ने कॉमेंट किए हैं और उनमें से एक कॉमेंट है आपका दिनेश का। दिनेश जी यहां पर कह रहे हैं सर फॉर्म अप्लाई के लिए क्वालिफिकेशन है। देखो भाई, क्वालिफिकेशन तो बारहवीं पास आपका होना चाहिए, क्योंकि इसमें जो आपकी मेरिट बनेगी वो दसवीं बारहवीं की जो आपकी परसेंटेज है उसी के आधार पर बनने वाली है। तो मिनिमम बारहवीं पास आपको होना चाहिए और बारहवीं के बाद अगर आपको किसी कॉम्पिटिशन एग्जाम या किसी एंट्रेंस की तैयारी करना चाहते हैं तो ही आप अप्लाई कर पाएंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर ज्योति यादव का। ज्योति यादव जी यहाँ पर कह रही है सर आरएस की कोचिंग भी है। बिल्कुल आरएस की कोचिंग भी है। अगर आप आरएस की कोचिंग करना चाहते हैं तो भी आप फॉर्म लगा सकते हैं। काफी सारी सीट है जिन पर आप आरएस की कोचिंग कर सकते हैं और सबसे संस्थान जो है यहाँ पर कोचिंग करवाते हैं। नीतू राजपुरोहित का क्वेश्चन है, डेट कब तक है फॉर्म भरने की? तो एक जुलाई से फॉर्म स्टार्ट है, इकतीस जुलाई तक फॉर्म भरे जाएंगे। एसएसओ आईडी से आप फॉर्म भर सकते हैं और यहाँ पर जो मेन डॉक्यूमेंट है वो आय प्रमाण पत्र है, इनकम टैक्स सर्टिफिकेट है। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है जीएसपी ऑफिशियल का। यहाँ पर ये कह रहे हैं सर बीएसटीसी के लिए योजना है क्या? तो बीएसटीसी के लिए नहीं है। अगर आप एंट्रेंस की तैयारी करना चाहते तो नहीं है। अगर आपने बीएसटीसी कर ली है और आगे जाके रीट की तैयारी करना चाहते तो उसके लिए कुछ ये जो आपका योजना है ये है और इसमें रीट भी अवेलेबल है, रीट भी आप कोचिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कानू का। कानू जी यहाँ पर कह रहे हैं सर रीट के लिए भी भर सकते हैं क्या, रीट मुख्य एग्जाम है। बिल्कुल बिल्कुल रीट के लिए आप तैयारी कर सकते हैं, लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड के लिए। रीट की भी काफी सारी सीट्स हैं, काफी सारे संस्थान हैं जो कोचिंग करवाते हैं, इस योजना में इसको शामिल किया गया है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं एक शानदार इंफॉर्मेशन। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सरकारी नौकरी लगना जितना मुश्किल हो चुका है उतना ही मुश्किल है प्राइवेट जॉब करना भी। प्राइवेट जॉब के लिए भी आपसे रिज्यूम मांगा जाता है, एक्सपीरियंस मांगा जाता है, डिग्री मांगी जाती है। ये सब अगर आपके पास में नहीं है तो क्या आपको जॉब मिलेगी?
जी हाँ, बिल्कुल मिलेगी। Relevel बाय अनअकैडमी शानदार जॉब अपॉर्चुनिटी लेके आया है। एक टेस्ट देकर, एक स्किल टेस्ट देकर आप शानदार जॉब कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेशर्स के लिए तो जॉब है ही, साथ में अगर आप कोई भी करंट जॉब कर रहे हैं जिससे आप खुश नहीं है, अपना जॉब स्विच करना चाहते हैं या अपने करियर में ग्रो करना चाहते हैं तो शानदार मौका है। तो Relevel बाय अनअकैडमी का शानदार टेस्ट देकर, अटेम्प्ट कर कर, अच्छा स्कोर कर कर 200 प्लस इंडिया की टॉप कंपनीज में आप जॉब प्राप्त कर सकते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूंगा पुरला सरन के बारे में। पुरला सरन जी को जो है इन्हें कॉर्पोरेट में अच्छा जॉब चाहिए था और Relevel के द्वारा इनको शानदार जॉब मिल चुका है। इनको जो है नोवा बेनिफिट्स कंपनी में जॉब मिला है और अभी ये सेल्स की पोस्ट पर हैं। 77% कंपनी ने इनको वेतन बढ़ाकर दिया है, तो वह एक शानदार अपॉर्चुनिटी है यहां पर इनकी। तो ऐसे ही मैं बात करूं वत्सल शर्मा की, तो वत्सल शर्मा को भी कोडिंग में जॉब चाहिए था और Relevel का उन्होंने टेस्ट दिया और कोडिंग में शानदार जॉब प्राप्त हो चुकी है इनको। ये सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन चुके हैं विंग फाइव कंपनी के अंदर और इन्होंने मैकेनिकल में अपनी डिग्री कंप्लीट की थी, तो इनको भी जॉब मिल चुकी है। तो यही नहीं, आप Relevel का टेस्ट देकर शानदार जॉब प्राप्त कर सकते हैं सभी कंपनीज के अंदर। इसके अलावा शानदार पैकेज भी आपको मिलेगा। 6 जुलाई से 10 जुलाई के बीच में शानदार टेस्ट हो रहा है, तो टेस्ट का स्लॉट बुक करें, टेस्ट अटेम्प्ट करें, अच्छा स्कोर करें और कंपनीज में जॉब प्राप्त करें और बहुत ही शानदार पैकेज आपको मिलेगा। साथ ही मैं आपको बताना चाहता हूं, बेस्ट पार्ट यह है, डेली टॉपर्स को मिल रहे हैं अमेजन वाउचर अप टू 30,000। इसके अलावा इवेंट टॉपर्स को मिल रहे हैं शानदार गिफ्ट हैम्पर्स जैसे Apple goodies, Apple iPhone, MacBook, Apple watch, ये सभी आपको मिल रहे हैं और 100 स्कॉलर को मिल रहे हैं गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड सर्टिफिकेट्स। तो इनके जैसे ही आप अपना करियर भी बना सकते हैं Relevel का टेस्ट देकर। आप सभी को पता है 19 कैटेगरी के अंदर टेस्ट अभी भी चालू हैं, तो आप टेस्ट जरूर दें। एचआर, मैनेजमेंट, इन सब कैटेगरी में, सेल्स, एचआर, ये सभी कैटेगरी में टेस्ट हो रहे हैं, तो इन सभी कैटेगरी में टेस्ट आप दे सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, सेलेक्ट करें, टेस्ट दें और जॉब प्राप्त करें। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है ललिता का। ललिता जी यहाँ पर कह रही हैं सर ट्वेल्थ के बाद में यूपीएससी की तैयारी कर सकते हैं क्या? जी हाँ, बिल्कुल यूपीएससी की तैयारी कर सकते हैं, लेकिन आप साथ में ग्रेजुएशन भी कर रहे हो। अगर आप फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में, फाइनल ईयर में, तो ही आप तैयारी कर पाएंगे। साथ में बारहवीं में आपके सत्तर फीसदी मार्क्स होने चाहिए, तभी आप फॉर्म लगा सकते हैं। अगर हम आरएस की बात करें तो आरएस में पैंसठ फीसदी आपके नंबर चाहिए तो आप फॉर्म लगा सकते हैं। ट्वेल्थ बाद में अगर आप कॉलेज में हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो आप फॉर्म लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर ज्योति का। ज्योति चावला जी यहाँ पर कह रही हैं सर इसमें एसएससी सीजीएल भी है क्या? सीजीएल, बैंक, एसएससी की जो भी एग्जाम है, बैंक की जो भी एग्जाम है, रेलवे की जो भी एग्जाम है, उसको इंक्लूड नहीं किया गया है, ठीक है। इसके अलावा अजय का यहाँ पर क्वेश्चन है सर एज का क्या होगा? एज तो भाई आपकी कितनी भी हो सकती है, क्योंकि ये तो योजना है बारहवीं पास विद्यार्थियों के लिए भी है, तो आपकी जितनी भी एज हो उसका कोई दिक्कत नहीं है। आप ट्वेल्थ पास होनी चाहिए और अगर आपकी ग्रेजुएशन चल रही है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर सूरज पाल का है। सूरज पाल जी यहाँ पर कह रहे हैं सर मैं ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुका हूं, इस बार क्या मैं अप्लाई कर सकता हूं? टेंथ में 75% है, ट्वेल्थ में 80% है। बिल्कुल कर सकते हो और आपकी परसेंटेज अच्छी है तो आपके चांस भी है कि आपका मेरिट में नंबर आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जतिन का। जतिन यहाँ पर कह रहे हैं इसका रिजल्ट कब तक आएगा? तो पहले फॉर्म भरे जाते हैं, उसके बाद में पूरी कट ऑफ तैयार होती है, उसके बाद में रिजल्ट जारी होता है, तो जल्दी इसका रिजल्ट जारी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर मिस क्वीन का है और ये कह रही है सर ये योजना गर्ल्स के लिए भी है क्या, प्लीज बताओ। बिल्कुल गर्ल्स के लिए है और जो मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना है इसके तहत पचास फीसदी जो गर्ल्स हैं उनको यहाँ पर कोचिंग योजना का लाभ देना ही होगा। ये साफ साफ लिखा हुआ है, 50% बॉयज और 50% गर्ल्स की सीट जो है रिजर्व रहेंगी। तो यहाँ पर आपकी जो 50% सीट है वो गर्ल्स के लिए है, तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं किसी भी कोर्सेज के लिए, किसी भी कॉम्पिटिशन एग्जाम के लिए, किसी भी एंट्रेंस के लिए। तो ये आपके डाउट थे। साथ ही अब मैं आपको वो डाउट बता देता हूं जो जनरली सबके होते हैं, जैसे कि भाई आपके जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं, आप कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए। तो भाई जाति प्रमाण पत्र इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको कैटेगरी के हिसाब से छूट मिलेगी, एससी के अलग, ईडब्ल्यूएस के अलग, ओबीसी के अलग, जनरल के अलग कट ऑफ रहती है। तो जाति प्रमाण पत्र इंपॉर्टेंट है, आय प्रमाण पत्र बहुत जरूरी है। और काफी सारे विद्यार्थी ऐसे होते हैं इनके जो माता पिता हैं वो गवर्नमेंट सर्विस में है, तो अगर पे मैट्रिक्स लेवल 10 तक की आपको उनके पिताजी को या माताजी को अगर सैलरी मिल रही है तो भी आप फॉर्म लगा सकते हैं, 10 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा 8 लाख आपकी जो परिवार की आय है वो 8 लाख से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, ये विशेष बात ध्यान रखनी है। आय प्रमाण पत्र आपको बनवाना होगा, गजेटेड के साइन होंगे उसमें, 2 गवाहों के साइन करवाना जरूरी है। तो आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र ये इंपॉर्टेंट हो जाता है इस स्कॉलरशिप के लिए, ठीक है। तो इस योजना का सभी विद्यार्थी लाभ उठाएं। ये कुछ आपके डाउट थे जो मैंने आपको बता दिए हैं। इस प्रकार की और वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।